हेलो फेन कैसे है आप बड़िये मज़े में फिट और फाइन होंगे तो सलिए आज के टोपिक पे सर्शा करते हैं इसे पहले मेरी ये यूटूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए दोस्तो आपके लिए मैं लेकर आया हूँ कॉम्प्यूटर या लेप्टोप में बोल कर कैसे टाइपिंग करते हैं जैसे दोस्तो आप मोबाइल में बोल कर टाइपिंग करते हैं वैसे ही आप कॉम्प्यूटर या लेप्टोप में भी बोल कर टाइपिंग करते हैं तो वो कैसे करते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा आप मेरे वीडियो में बने रहे हैं दोस्तो आपको माइकरोफोन की एक जुरुत पड़ेगी आप बजर में जाके सस्ता वाला माइकरोफोन ले लिजिए बाद में आपको जा करना पड़ेगा आपके computer या laptop में typing करना है तो आपको computer या laptop में net connect होना साहिए बाद में आपको Google Chrome install कर लेना है Google Chrome install होने के बाद Google Chrome है उसका icon है उसके उपर आप right click करके open कर लीजिए और आपका Google Chrome है open हो जाएगा, open होने के बाद, आपको left side app, app show दिखेगा, app show उपर आप click किजिए, इसके बाद google app store है, उसके बाद slide है, उसके बाद doc है, उसके बाद google drive है, उसके बाद site, email, या youtube है, वो google की app है, वहाँ आपको slide docs और sheet दिख रहा है, उसमें आप quality work बाल कर typing कर सकते है, यानि के voice typing जो कहते है, वो कर सकते है, तो से आप mobile में भी app में आप typing करते हैं, इसी तरह आप computer ये laptop में typing कर सकते हैं, इसमें आपको अलग से microphone के जुरूत पड़ेगी, यहाँ आपको google doc दीख रहा है, उसके उपर आप click किजिए, click होते ही आपका google doc ये open हो जाएगा, बाद में आपको start a new document दीखेगा, वहाँ पहला जो black plus का symbol है, उसके पर आप test किजिए, और mouse से click किजिए, दोस्तों अपना google doc ये open हो गया है, उसका नाम है untitled document, पहले तो हम दोस्तों phone की size से वह बड़ी कर देते है, ताके मैं typing करूँ बोलकर तो आपको clearly दीखे, बाद में आपको दोस्तों menu में जाना है, इसमें file edit view insert format बाद में आता है tools, tools उपर आप click किजिए, बाद में आपको microphone जैसा symbol मिलेगा, वह symbol voice typing का है, उसकी shortcut की भी है दोस्तों, Ctrl प्लस Shift प्लस S, वहाँ आप voice typing दीख रहा है, उसके उपर आप mouse से click किजिए, click होते ही microphone है, open हो जाएगा, बाद में दोस्तों आपको microphone जैसा symbol दीखेगा, वहाँ आपको लिखा है English US, वहाँ से आप एक बार mouse से click किजिए, और mouse में coral bar आता है, वह कुमा ये, कुमाने के बाद आपको नीशे मिलेगा, कोई भी language आप select करके, बोल कर typing कर सकते हो, हम पहले, इंदी language select कर लेते हैं, बाद में आपको नीशे लिखा है click to speak, आप एक बार mouse से click किजिए, बाद में आप बोल कर tapping कर सकते हो, तो कैसे दोस्तों पहले हम एक बार mouse से click करते हैं, click होने के बाद वो microphone है, वो red color का हो जाएगा, यानि वो select हो जाएगा, typing के लिए, हेले दोस्तों कैसे आप बड़ी मज़े में होंगे, तो दोस्तों आपने देखा कि, हिंदी में बोल कर कैसे typing कर सकते हैं, computer में, तो दोस्तों हम दूसरी language भी select करके देखते हैं, तो दोस्तों आपने देखा कि, हिंदी भाशा select करके, हिंदी में बोल कर आप बोलते हैं, वैसे ही typing साथ साथ हो रहा है, दोस्तों आपको हिंदी टाइपिंग नहीं आती है, तो आप बोल कर हिंदी टाइपिंग कर सकते हो, आपको keyboard की कोई जरूत नहीं पड़ेगी, ओके दोस्तों, बाद में हम गुजराती लेंग्वेज हैं, वो select कर लेते हैं, यहां से हम Ctrl A, वो delete मार देते हैं, बाद में हम गुजराती लेंग्वेज शिलेक कर लेते हैं, हम microphone symbol हैं, उसके फ़र, माउस से एक बार क्लिक करना है, हेलो दोस्तों के मजा मा, मजा मा जेशो दोस्तों, आजे आपने computer मा और laptop मा बोलीने काई रितना टाइपिंग करें, दोस्तों तमी जोई रहे हैं सोके, गुजरेती मा अपन साव सरर रिते बोलीने टाइपिंग करी सकते हैं, सीए, बाद में दोस्तों आपको share का जो option है, कोई भी email है, वो email में आप share कर सकते हो, वो भी word file में, आपको जा करना है, बाद में दोस्तों file है, उसके उपर आप click किजिए, click होने के बाद file menu हो जाएगा, open होने के बाद आपको एक download का option है, दोस्तों आप देख रहा है कि यहां more than format में आप files download कर सकते हो, पहले, दोस्तों Microsoft Word है, वो dog file है, उसमें हम download करते हैं, दोस्तों file download हो गई है, उसके उपर आप double click करने के बाद, आपके computer में Microsoft Word है, उसमें open हो जाएगी, दोस्तों हमने last में गुजरती में typing किया था, तो गुजरती में जो file है, वो हमने download की थी, तो दोस्तों आपने देखा कि जो गुजरती में बोलकर हमने typing किया था, वो आपको दीख रहा है, दोस्तों यह मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, आपको अच्छा लगा तो like और share कीजिए, thank you. चुजरती में है थाफब चुजरती में जोस्तों तोस्तों आपको किया था था, हाथ।